Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. NCERT class 6 history में चैप्टर नंबर 5 हम लोग कर रहे थे, तो चलिए उसके बाद हमें पढ़ना है यहाँ से। आज हम पढ़ने वाले हैं मगध के बारे में। मानचित्र 4 में मगध ढूंढो। लगभग 200 सालों के भीतर मगध जो है वो सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। ठीक है, तो देखिए मगध जहाँ के बहुत सारे जो है शक्तिशाली शासक हुए थे, जिन्होंने बहुत सारे जनपदों को मगध में शामिल किया था, तो उस समय जो है ये महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। कहाँ पर था ये? तो गंगा और सोन जो नदियां थीं वो मगध से होकर बहती थी। तो चलिए मैप में देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये रहा मगध। मगध जो कि गंगा और सोन नदी, सोन नदी जो कि दक्षिण से जो है उत्तर की तरफ आ रही है। तो मगध और जो था वो सोन नदी और गंगा नदी के मध्य में था। वहीं पर अगर वज्जी जनपद की बात करें तो गंगा नदी के उत्तर में था ये जनपद। ठीक है, मगध जो कि सबसे शक्तिशाली था। और यहाँ पर देखिए ये रहा अंग जनपद। तो आपको लोकेशन जो है वो बिल्कुल ध्यान में रखनी है, मैप में जो है वो आप बार-बार देखेंगे तो आपको ये याद रह जाएगा। यहाँ पर देखिए पास में ही था वैशाली। उसके बाद देखिए ये रहा राजगिरी, सोन नदी के उत्तर में ही है। देखिए कौशाम्बी, ये रहा कौशल जनपद, यहाँ पर है पांचाल। ठीक है, और हस्तिनापुर उस वक्त जो है वो महत्वपूर्ण नगर था। उसके बाद कुरु जनपद है यमुना नदी के उत्तर में। यहाँ पर हम देखते हैं जहाँ पर जम्मू कश्मीर है, यहाँ पर देखिए चेनाब, रावी और ब्यास नदी जो है यहाँ पर, यहाँ पर जो था गांधार था। ठीक है, झेलम नदी के पास में। और तक्षशिला जो कि एक यहाँ महत्वपूर्ण विश्वविद्यालय था। तो देखिए मैंने आपको बताया मगध जनपद के बारे में कि मगध जो है बहुत ही महत्वपूर्ण जनपद था, तो उसकी कई वजह थी। तो ये जो वजह है, कारण जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं। गंगा और सोन जैसी नदियों का होना मगध के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट था, यातायात की दृष्टि से भी और जल वितरण की दृष्टि से भी। ठीक है, जमीन को उपजाऊ बनाने के लिए बहुत महत्वपूर्ण थी। यहाँ तक कि मगध का एक हिस्सा जो है वो जंगल, जंगल से भरा हुआ था और जंगल बहुत महत्वपूर्ण रहे क्योंकि यहाँ पर रहने वाले जो हाथी थे इनको पकड़ लेते थे और उनको जो है प्रशिक्षित करके सेना के काम में इनको प्रयोग में लाया जाता था। ठीक है, इतना ही नहीं, जंगलों से जो है वो घर, गाड़ियां और रथ बनाने के लिए जो है लकड़ी भी मिलती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में जो है वो लोह अयस्क की जो है वो खदानें भी थी। तो इस वजह से मगध जो है बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण जनपद था उस वक्त। ठीक है, और इस वजह से सेना जो है, सेना को जितनी भी जो है हथियार वगैरह हैं, ठीक है, ये सबको जो है वो मिल जाते थे। रथ बनाने के लिए लकड़ी मिल जाती थी जंगलों से। ठीक है, गाड़ियां बना लेते थे ये लोग, हाथियां, हाथी जो थे इनको जो है ट्रेनिंग देते थे। तो इतना कुछ मगध में था। ठीक है, और लोहा था तो लोहे से तो बहुत सारी चीजें जो है वो बनाई जाती थी। मजबूत औजार और हथियार बनाने के काम में आता था लोहा।
ठीक है, तो इसलिए इंपॉर्टेंट था मगध। मगध में जो है वो दो शक्तिशाली शासक हुए, याद रखना है, बिंबिसार और इसका पुत्र जो है अजातशत्रु। ठीक है, कहते हैं कि अजातशत्रु जो है उसने अपने पिता बिंबिसार की जो है वो हत्या की थी। अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो मैंने आपको बताया कि अजातशत्रु जो है उसने अपने पिता की हत्या की थी। तो इस लाइन में स्पष्ट हो रहा है, देखो अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये क्या करते थे, हर संभव जो है वो साधन अपना लेते थे। ठीक है, महापद्मनंद जो है एक और महत्वपूर्ण शासक था, उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगृह, आधुनिक राजगीर जिसको हम कहते हैं, कहाँ पर है, बिहार में। कई सालों तक मगध की राजधानी भी बनी रही। बाद में पाटलिपुत्र को जो है वो राजधानी बनाया गया। तो पहले तो राजगिरी को राजधानी बनाया गया था, बाद में जो है वो पाटलिपुत्र जो है वह राजधानी बन गई थी। ठीक है, तो याद रखना है कि जो मगध थी उसकी दो राजधानियाँ बनी, जिसमें पहली राजधानी जो थी वो राजगिरी थी और दूसरी राजधानी जो थी वो है पाटलिपुत्र बनी थी और कई वर्षों तक जो है वो पाटलिपुत्र रही। 2300 साल से भी पहले की बात है, मैसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। पूरी तरह जो है वो सफल न होने पर भी वह मिस्र और पश्चिमी एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में व्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया। जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। ठीक, कई बार ये एग्जाम में ये लाइन पूछी गई है। तो सिपाहियों ने इनकार कर दिया और वो इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास जो है वो जब उन्होंने देखा पैदल, रथ, हाथी बहुत ज्यादा है सेना, ठीक है, इस बात से जो है वो भयभीत होकर वो जो है वहाँ से वापस होने लगे। तो यहाँ पर मगध के बारे में जो है वो मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ कि मगध में इंपॉर्टेंट जो है वो आपको क्या याद रखना है। तो जहाँ भी नोट कर रहे हैं वहाँ भी नोट भी कर सकते हैं। मगध के बारे में ये ध्यान रखना है, बहुत महत्वपूर्ण जनपद था। कारण क्या था, दो नदियाँ गंगा और सोन नदी इसी से होकर बहती थी। ठीक है, जंगल था तो वहाँ पर बहुत सारे जो हाथी थे, हाथियों को ये ट्रेनिंग देते थे। इसके अलावा लकड़ी थी जंगलों में और जो लोह अयस्क की खदानें भी मिली, जिससे बहुत ही महत्वपूर्ण औजार और हथियार बनाए गए। मगध में दो जो है वो महत्वपूर्ण शासक के नाम ध्यान रखने, बिंबिसार और अजातशत्रु, और उसके बाद महापद्मनंद, ये भी ध्यान में रखना है। ठीक है, और इसके बाद पहली राजधानी जो है वो मगध की राजगीर रही थी काफी समय तक, उसके बाद पाटलिपुत्र रही। नेक्स्ट याद रखने वाली चीज क्या है कि जो मैसिडोनिया का राजा सिकंदर था, तो जब उसने भारतीय उपमहाद्वीप में यहाँ पर आक्रमण करने के लिए बढ़ता है तो उसकी सेना जो है वो जब व्यास नदी के पास पहुँचती है तो सिपाही जो है वो, जो सेना जो है वो इनकार कर देती है मगध की तरफ आने के लिए। क्यों? जब जैसे ही देखती है कि इनके पास तो बहुत सारे जो है पैदल सेना है, रथ है, हाथी हैं बहुत सारे। नेक्स्ट देखिए मगध के बाद जो है हम पढ़ने वाले हैं वज्जी जनपद के बारे में। ये भी बहुत शक्तिशाली था।
और ये कहाँ पर था मैंने आपको बताया, गंगा के उत्तर में था। इसकी राजधानी जो थी वह थी वैशाली। यहाँ एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी, तो शासन व्यवस्था के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है वज्जी। तो यहाँ जो है एक किस्म, एक अलग किस्म की जो शासन व्यवस्था थी जिसे गण या संघ कहते थे, ठीक है, ध्यान में रखना है। गण या संघ में कई शासक होते थे, कभी-कभी लोग जो है एक साथ शासन करते थे, जिसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न करते थे, ठीक है, यानी कि ये एक गण के हो गए या एक संघ के हो गए, ठीक है। तो जो भी कोई अनुष्ठान करते थे तो एक साथ संपन्न कर लेते थे। तो इससे क्या होता था, जैसे हम कहते हैं ना एकता में शक्ति है, तो वो ही उसी तरीके से, इसीलिए जो ये था संघ था वज्जी में, तो कई जो है वो गण थे, कई संघ थे, तो इसीलिए जो ये मजबूत था, ठीक है। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों के एक साथ संपन्न करते थे, सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस और वाद विवाद के जरिए तय करते थे आगे क्या करना है और किस तरह करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए वे मिलकर चर्चाएँ करते थे। स्त्रियाँ, दास, कमकार इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे, तो इसलिए जो है वो वज्जी जो था महाजनपद, ये इसलिए महत्वपूर्ण था। तो यहाँ पर जो है गण या संघ का अर्थ दिया गया है, जो मैंने आपको बताया कि जहाँ पर जो है गण शब्द का प्रयोग कई सदस्यों वाले समूह के लिए किया जाता था, ठीक है। तो कई राजा जो है वो एक साथ जो है वो आ, मिल जाते थे, साथ में बैठकर जो है वो सलाह मशवरा करते थे और किस तरीके से शत्रुओं का जो है उनको पराजित करना है, तो ये कार्य वो लोग करते थे, तो इसीलिए जो है वो शक्तिशाली कहलाए। संघ का अर्थ क्या है, संगठन या सभा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कि जो बुद्ध, महात्मा बुद्ध और महावीर स्वामी, जिनके बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, तो दोनों ही जो है गण या संघ से संबंधित थे। बोधि साहित्य में संघ के जीवन का बहुत ही जो है वो सजीव वर्णन मिलता है। वज्जी संघ का यह वर्णन जो है वो दीर्घ निकाय जो है इससे लिया गया है। दीर्घ निकाय एक प्रसिद्ध जो है वो बौद्ध ग्रंथ है, ठीक है, जिस समय बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं, इन्हें करीब 2300 साल पहले लिखा गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, ठीक है, ठीक, बौद्ध ग्रंथ जो दीर्घ निकाय है इसमें वज्जी संघ का वर्णन हमें मिलता है। फिर देखिए अजातशत्रु, तो कहीं पर आपको अजातशत्रु ये मिलेगा लिखा हुआ, तो भी आपको समझना है अजातशत्रु यानी बिंबिसार के बेटे की बात हो रही है और वज्जी संघ। तो अजातशत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहता था, तो इन्होंने अपने जो मंत्री था वत्सकार, इसको बुद्ध के पास जो है सलाह के लिए भेजा। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्जी सभाएँ नियमित रूप से होती हैं तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं? जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है तो उन्होंने कहा कि वज्जीवासी तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक वे पूर्ण और नियमित सभाएँ करते रहेंगे, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे और बड़ों का सम्मान, समर्थन और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे, ठीक है। तो इसलिए जो है वो महात्मा बुद्ध जो हैं बिल्कुल इनकी बात से सहमत हो जाते हैं, जो मंत्री वत्सकार था उसकी बात से, कि जब ऐसा जो स्थान, ऐसा जनपद जहाँ पर सभाएँ होती हैं, मिलकर संगठन करके लोग जो है वो बात करते हैं, आपस में मिलकर रहते हैं, जो भी पुरानी नियम है उनको अपनाते हैं, ठीक है, बड़ों का सम्मान करते हैं, तो ये लोग जो है वो उन्नति तो करेंगे ही। इसके अलावा बच्ची महिलाओं के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करेंगे, उन्हें बंधक नहीं बनाएँगे, शहरों तथा गाँवों में चैत्यों का रख रखाव करेंगे। विभिन्न मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे, उनके आने या जाने पर कोई रोक नहीं लगाएँगे, ठीक है। तो कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे, इसके बावजूद उनका राज्य अब से लगभग 1500 साल पहले तक चलता रहा। उसके बाद गुप्त शासकों ने गण और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया। तो इसके बारे में जो है वो हम अध्याय दस में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर कुछ मुख्य मुख्य चीजें जो है वो आपको ध्यान में रखनी है, जैसे मगध के बारे में क्या इंपॉर्टेंट था, ठीक है, मगध के बारे में जो मैंने आपको दो तीन लाइनें बताई। इसके अलावा वज्जी के बारे में ये बताया कि गण और संघ के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना गया वज्जी, जहाँ पर लोग जो है वो मिलकर और समूह बनाकर या सभाएँ जो हैं वो आयोजित करते थे और मिलकर बात करते थे, तो इसके लिए वो जाना जाता था वज्जी। अन्यत्र में देखिए, अपने एटलस में यूनान और एथेंस को ढूंढो। लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन व्यवस्था की स्थापना की। तो ध्यान रखना है, शासन व्यवस्था के लिए हमने अभी पढ़ा था किसको जाना जाता है, वज्जी महाजनपद को। शासन व्यवस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र कहते हैं। यह व्यवस्था लगभग 200 सालों तक चली। इसमें 30 साल से ऊपर के उन सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिक, नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। वहां एक सभा थी जो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेने के लिए साल भर में कम से कम 40 बार बुलाई जाती थी। इस सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। शासन के कई पदों पर नियुक्तियाँ जो है वो लॉटरियों के द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएँ देनी होती थी। औरतों को नागरिक का दर्जा नहीं मिलता था। व्यापारियों तथा शिल्पकारों के रूप में एथेंस में रहने और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। एथेंस में खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं में काम कर रहे दासों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। तो ये जो है भारत में जो वज्जी महाजनपद था उससे जो है कंपैरिजन किया गया है, ठीक है। तो आपको जो है एटलस में क्या ढूंढना है, यूनान ढूंढना है और एथेंस ढूंढना है, जहाँ पर एक ऐसी शासन व्यवस्था थी। तो इस तरीके से चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। दो जो है वो महाजनपद जो महत्वपूर्ण थे उनके बारे में आपने जो है इसमें जाना। और इसके अलावा इस तरीके से हमने इसमें क्या पढ़ा था कि जो राजा होता था तो उसका चुनाव किस तरीके से किया जाता था।
तो चलिए अब हम जो है इसमें देखेंगे अभ्यास प्रश्न, सही या गलत बताओ। अश्वमेध के घोड़े को अपने राज्य से गुजरने की छूट देने वाले राजाओं को यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था। क्या ये बात सही है या गलत है, ये आपको सोचनी है। बहुत अच्छे से मैंने आपको पढ़ाया था लास्ट वीडियो में। राजा के ऊपर सारथी पवित्र जल का छिड़काव करता था। अब बताइए जो सारथी होता था वो पवित्र जल का छिड़काव करता था या नहीं? पुरातत्वविदों को जनपदों की बस्तियों में महल मिले हैं। चित्रित धूसर पात्रों में जो है अनाज रखा जाता था। महाजनपदों में बहुत से नगर जो है वो किलाबंद थे। तो ये जो सही गलत जो है ये आपको बताने हैं इन पांचों के आंसर। कैसे बताओगे आप? कमेंट में लिखोगे कै का आंसर जो है वो सही या गलत। ठीक है, इस तरीके से आपको ध्यान से ये देखना है। यदि आप नहीं कर पा रहे हो तो वीडियो को जो है दोबारा से जो है वो पीछे करके देखना है। नीचे दिए गए खानों में निम्नलिखित शब्द भरो। तो आखेटक, संग्राहक, कृषक, व्यापारी, शिल्पकार, पशुपालक। तो इस तरीके से इन खानों में जो है वो भरना है। नेक्स्ट देखिए, समाज के वे कौन से समूह थे जो गणों की सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे? तो हमने पढ़ा था कि स्त्रियां नहीं ले सकती थी, ठीक है, कर्मकार नहीं ले सकते थे। कुछ महत्वपूर्ण तिथियां, नए शासक जो है वो लगभग तीन हजार साल पहले, महाजनपद जो है वो वो भी तीन हजार साल पहले, सिकंदर का आक्रमण जो है वो होता है तेईस सौ साल पहले। किससे पता लगता है? बौद्ध साहित्य के जो दीर्घ निकाय है ग्रंथ, उससे पता लगता है। गण या संघ राज्यों का अंत जो है वो लगभग पंद्रह सौ साल पहले हुआ। तो ये महत्वपूर्ण तिथियों जो है वो भी आपको ध्यान में रखनी है। तो चलिए इस तरीके से चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। Thank you.